नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों सामान्य हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर वन आ चुका है और यहाँ पर दोस्तों सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो भी हम क्वेश्चन लेके आए ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं। तो इलाहाबाद आपका हाईकोर्ट का group d हो गया, ग्रुप सी हो गया, vdo हो गया, लेखपाल हो गया, police हो गया, यूपी ट्रिपल सी का पीईटी हो गया, कोई भी एग्जाम हो गया जहाँ आपकी हिंदी पूछी जाती है, सबके लिए इंपॉर्टेंट होगा। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है मक्खन का पर्यायवाची है, मतलब मक्खन का आपको पर्याय बताना है। तो इसमें से देखिए ऑप्शंस में से जिनको आ रहा है कमेंट बॉक्स में उत्तर देते रहें और मिलाते रहें। तो यहाँ पर सबसे पहला नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा होगा सी। तो जिन लोगों ने सी आंसर किया है बिल्कुल राइट है। नवनीत जो होता है वो मक्खन का पर्यायवाची होता है, ठीक है। लास्ट में कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, ठीक है। दूसरा जो क्वेश्चन है वो है आपको सही शब्द छांटना है, कौन सा इसमें सही लिखा गया है वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, सही शब्द आपको छांटना है। यहाँ पर अनिष्ट कौन सा सही लिखा गया, तो देखिए अनिष्ट होता है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल राइट है, ठीक है। बी जो है बिल्कुल राइट है, अनिष्ट ऐसे ही लिखा था है। बाकी देखिए अनिष्ट हो गया, ठ हो गया, ये ट है तो यहाँ पर बड़ी की मात्रा कर दिया है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, अनिष्ट। नेक्स्ट बात करेंगे तुरंग दोस्तों का अर्थ बताना है। तुरंग दोस्तों किसी का पर्यायवाची होता है, अगर आपको याद है तो आप कर सकते हैं, तरंग, घोड़ा, पानी या फिर हाथी। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी, घोड़ा यहाँ पर राइट आंसर होगा, घोड़ा यहाँ पर राइट आंसर होगा। तुरंग जो है घोड़ा का पर्यायवाची है, जिनको याद होगा बता दिए होंगे। नेक्स्ट बात करेंगे लक्षणा है, लक्षणा क्या है? लक्षणा दोस्तों क्या है, देखिए शब्द शक्ति जो होते हैं वो तीन होते हैं, ठीक है। शब्द शक्ति कितने होते हैं? तीन होते हैं। कौन कौन से? लक्षणा मतलब अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। तो यहाँ पर क्या है, शब्द शक्ति के प्रकार है या फिर शब्द शक्ति है क्या, लक्षणा, ठीक है। शब्द शक्ति तीन होते हैं, कौन से? अभिधा और आपका लक्षणा और व्यंजना। नेक्स्ट बात करेंगे कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है। संयुक्त व्यंजन मतलब दो ठे से मिलके बना रहेगा, दो से। जैसे आपका कछ जानते हैं, छ, ये क्षत्रिय छ है, क्षत्रिय जो लिखते हैं, लेकिन कछ क इसमें होता है, श से बनता है, ठीक है। यहाँ पर ज्ञ है तो आपका ज से बनता है, ज्ञ। तो यहाँ पर, यहाँ पर भी आपका, यहाँ पर भी देखेंगे द्य, विद्यालय में जो द लिखा जाता है, द्य लिखा जाता है। तो यहाँ पर जो नहीं है, मतलब दो अक्षर से मिलकर के जो नहीं बना है वो है घ। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, डी, नहीं वाला ही पूछा था। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से प वर्ग का व्यंजन नहीं है। देखिए प में कौन कौन सा आएगा, प फ ब भ म, ठीक है। तो प फ ये नहीं है, मतलब ये मतलब है तो इसको नहीं आंसर करेंगे, ठीक है। ब भ म, तो ब भ म भी है तो यही नहीं है। य ल तो अलग ही आपका यहाँ पर जो है क्या कहेंगे वर्ग है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, य हो जाएगा, ठीक है। ये ब है।
नेक्स्ट बात करेंगे, समास का चयन करना है। समास में दोस्तों यहाँ पर दशानन पूछा गया है, ध्यान दीजिए ये दशानन में दस भले ही है, दस है, लेकिन यहाँ पर द्विगु नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि दोस्तों देखिए दशानन जब है ना क्वालिटीज की बात कर रहा है और किसी को किसी और को इंडिकेशन दे रहा है। दशानन जो है किसका नाम है? रावण का नाम है, इसलिए यहाँ पर बहुव्रीहि समास होगा। ठीक है, कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास होगा। क्यों होगा? दशानन जैसे नीलकंठ, नीलकंठ से क्या होगा कि क्वालिटीज की बात हो रही है, किसका नीलाकंठ होता है भैया? तो शिव भगवान का, शंकर जी का, तो वो क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि हो जाएगा। आपका चतुरानन हो जाएगा, तो चार मुख चार आनन किसके हो जाएंगे? ब्रह्मा जी के। तो यहाँ पर ऐसे ही दशानन है, तो दशानन जो है बहुव्रीहि होगा। इसमें दिख रहा है कि यहाँ पर दस है लेकिन द्विगु नहीं लगाएंगे, ठीक है, यहाँ पर बहुव्रीहि लगाएंगे। द्विगु कब लगाते हैं? जब बहुव्रीहि ऑप्शन में न हो और साथ साथ जो है जो भी दिया गया है वो किसी और को इंडिकेट न करता हो। नेक्स्ट बात करेंगे, समास का चयन करना है। रोग पीड़ित, रोग पीड़ित मतलब इसका समा, समास विग्रह करेंगे, रोग से पीड़ित, तो क्या हो जाएगा? से मतलब तत्पुरुष की बात होगी, तत्पुरुष समास। कौन सा हो जाएगा? तत्पुरुष समास, रोग से पीड़ित। नेक्स्ट बात करेंगे, तत्सम शब्द का यहाँ पर चयन करना है, कौन सा इनमें से तत्सम है? तत्सम मतलब, तत्सम मतलब मैंने आपको समझाया था कि तत्सम मतलब संस्कृत वाला, तद्भव मतलब हिंदी वाला, मतलब तत्सम मतलब पुराना शब्द और जो तद्भव होगा वो हिंदी में घिसपिट के जो अपभ्रंश बन के हिंदी बन गया है। तो तत्सम मतलब पुराना शब्द, तो छेद को क्या कहते हैं? छिद्र, वो तो है नहीं, डंडा नहीं, दंड है, सिंह ये भी नहीं है। विवाह देखिए ऐसे ही होता है संस्कृत में चाहे हिंदी में चाहे कहें कि पुराना शब्द, तो विवाह जो है बिल्कुल ही ठीक है, यही तत्सम शब्द है। तद्भव बोलेगा मतलब हिंदी वाला। संधि के प्रकार का चयन करें, मतलब कौन सी संधि है कविश्वर में, तो कवि कैसे लिखाता है? ऐसे लिखाता है। ईश्वर कैसे लिखाता है? ऐसे लिखाता है। तो यहाँ पर ये छोटा ई, ई मिल करके आपकी बड़ी ई बन रहा है। यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि है, कौन सा है? दीर्घ स्वर संधि, यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा? दीर्घ स्वर संधि। नेक्स्ट बात करेंगे, संधि का प्रकार यहाँ पर बताना है, कौन सा है? संसार है। संसार में क्या लिखते हैं? अंक की मात्रा रहती है तो सम लगाते हैं, सम लगाते हैं, तो सम मतलब यहाँ पर क्या होगा? व्यंजन संधि होगा। इसमें स्वर की बात ही नहीं हो रही है, म क्या है? व्यंजन है, तो यहाँ पर व्यंजन जो है संधि हो जाएगा, सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, सही वर्तनी वाले शब्द को चुनना है, तो अनुच्छेद कौन ठीक लिखा गया है? ऑप्शंस देख करके सभी लोग उत्तर देंगे, अनुच्छेद तो जानते ही होंगे भैया, ऑप्शन इसका कोई आंसर ना दे तो। तो यहाँ पर देखिए अनुच्छेद जो है आपका ऑप्शन नंबर सी में बिल्कुल ठीक लिखा गया है, अनुच्छेद सी बिल्कुल ही राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, सही वर्तनी वाले शब्द को चुनना है। पूंजीवाद, पूंजीवाद देखिए बड़ा उ की मात्रा होती है, यहाँ पर छोटा है, यहाँ भी छोटा है, यहाँ भी छोटा है, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, कौन सा होगा? पूंजीवाद में ये बी जो है ठीक लिखा गया है, वर्तनी सही लिखा गया है, पूंजीवाद। नेक्स्ट बात करेंगे, राम की शक्ति पूजा के रचनाकार, राम की शक्ति पूजा जो है वो किसने लिखा है? तो ये लिखा है सूर्यकांत त्रिपाठी यानी कि निराला जी ने, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला इनका उपनाम है, यही राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, निराला जी ने।
चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा, वे सज्जन पुरुष कौन है, वे सज्जन पुरुष कौन है, वाक्य में अनावश्यक शब्द, अनावश्यक मतलब एक्स्ट्रा, अगर उस, उसको हटा दिया जाए तो पता चल जाएगा वही मीनिंग निकलेगा और कुछ उसमें एक्स्ट्रा डाल दिया गया है। तो देखिए इसको बनाने के लिए वे सज्जन अगर हम बोल दें, पुरुष वाला हटा दें तो ये पुरुष लगाने की जरूरत भी नहीं थी। वे सज्जन कौन है, सीधा सीधा वही मतलब निकाल रहा है, वैसे ही सेंटेंस है, बहुत बढ़िया सेंटेंस है, ठीक है। क्वेश्चन वैसे हो भी जा रहा है। तो पुरुष जो है यहाँ पर एक्स्ट्रा है, ठीक है। अगर हम निकाल दें वे तो सज्जन पुरुष कौन है, ये ठीक नहीं है। वे सज्जन कौन है, ठीक है, यहाँ पर पुरुष एक्स्ट्रा था, ठीक है। या फिर सज्जन निकाल दें तो वे पुरुष कौन है, सज्जन लगाना जरूरी था, बढ़िया आदमी है इसलिए। तो यहाँ पर जो है ये एक्स्ट्रा है, मतलब अनावश्यक है। नेक्स्ट बात करेंगे चारा फेंकना मुहावरे का अर्थ। चारा फेंकना मतलब क्या होता है, किसी को घास डालना, चारा फेंकना, ये सब जो होता है क्या होता है, प्रलोभन देना, लोभ देने का प्रयास कर रहे हैं, चारा फेंक रहे हैं। चारा फेंकेंगे तभी तो मछली फंसेगी, तो यही वाला है प्रलोभन देना। यहाँ पर option number B right answer हो जाएगा। आंसर जरूर दिया करिए और लास्ट में बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए थे। नेक्स्ट बात करेंगे शुद्ध वाक्य छाटना है। शुद्ध वाक्य इनमें से कौन सा है, मैंने कपड़े पहनने, मैंने कपड़े पहनने, ये कभी होगा नहीं। मुझे कपड़े पहनने हैं, बिल्कुल यही ठीक है। मेरे को, मेरे को कपड़े, तेरे को, ये थोड़ी नहीं चलेगा, मेरे को तेरे को नहीं चलता यहाँ पर हिंदी में, शुद्ध हिंदी में। नेक्स्ट बात करेंगे डी वाले, मुझे कपड़े पहनना नहीं, पहनना नहीं, पहनने हैं, तो ये भी गलत है। यहाँ पर आपका कौन सा सही होगा, ये वाला जो है बिल्कुल ही आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे सूर्योदय। सूर्योदय में दोस्तों संधि आपको बतानी है कौन सी है। सूर्योदय में दोस्तों कौन सी संधि है आपका, सूर्य धन उदय। यहाँ पर क्या हो जाएगा, सूर्य धन उदय, यानी कि यहाँ पर आपका गुण स्वर संधि या फिर कहेंगे गुण संधि हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गुण संधि हो जाएगा। तो ए यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे प्रत्येक में दोस्तों संधि विच्छेद आपको बताना है। देखिए प्रत्येक में अगर संधि पूछे तो यही ट्रिक है, यहाँ पर आपका आधा य व से आधा पहले कुछ रहेगा इत्यादि हो जाएगा, प्रत्येक हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यण संधि हो जाएगा। और यहाँ पर प्रतिधन एक होता है, क्या होता है, प्रतिधन एक प्रत्येक, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। संधि विच्छेद पूछा है यहाँ पर। नेक्स्ट बात करेंगे वह जमीन जिसमें कुछ भी पैदा न हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है, तो उसको क्या कहते हैं, ऊसर बंजर ऐसे कहते हैं, ठीक है। तो क्या दिया है ऑप्शन में, दिया है ऊसर, तो यहाँ पर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, वह जमीन जिसमें कुछ भी पैदा न हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अनुप्रास। अनुप्रास क्या है, अनुप्रास दोस्तों देखिए शब्दालंकार अर्थालंकार, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है अलंकार तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था अनुप्रास जो होता है शब्दालंकार होता है, जिसमें एक ही आपके चंदू चाचा वाला माने मतलब एक ही वर्ड की दोस्तों क्या होती है, आवृत्ति होती है। तो यहाँ पर ये शब्दालंकार का पार्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली के समान आंखों वाली को क्या कहेंगे? मछली के समान आंखों वाली के लिए एक शब्द बताना है तो क्या हो जाएगा? मीनाक्षी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मीनाक्षी हो जाएगा। और मृगनयनी किसको कहेंगे? हिरनी की तरह आंखें किसकी हैं बताइएगा। यहाँ पर मीनाक्षी हो जाएगा सी। नेक्स्ट बात करेंगे, अग्नि शब्द का तद्भव बताना है। तद्भव यानी हिंदी वाला, ठीक है। अग्नि मतलब ये तत्सम है, अग्नि क्या है? तत्सम है, संस्कृत वाला है। इसका तद्भव क्या हो जाएगा? आग हो जाएगा, हिंदी वाला। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आग। नेक्स्ट बात करेंगे, विकल्पों में से तत्सम शब्द का दोस्तों यहाँ पर चयन करना है। कौन सा इसमें तत्सम है, कौन सा इनमें से सबसे पुराना वाला है? चांद है, चंदर है, चंद है, चंद्रमा है। तो ये क्या, कौन सा इसमें, इसमें मूल शब्द चंद्रमा है, तत्सम मतलब संस्कृत वाला या फिर कहें पुराना वाला, तो यहाँ पर चंद्रमा हो जाएगा। और लास्ट जो क्वेश्चन है, अर्ध विराम का चिन्ह बताना है। अर्ध विराम का चिन्ह दोस्तों यही है, एक बिंदु होता है और एक ऐसे कॉमा होता है, ये होता है अर्ध विराम। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये आपका हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर वन था। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होगा। लेटेस्ट पैटर्न पे जो भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो हम करवा रहे हैं।
वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों अपने स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर जो बताइए कि आपने इस सेट में कितने क्वेश्चन सॉल्व किए। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Please like and share.